Example 9. An electrician has to repair an electric fault on a pole of height 4 meter. करा एक इलेक्ट्रीशियन को इलेक्ट्रिक फॉल्ट, एक पोल में इलेक्ट्रिक फॉल्ट है उसी को रिपेयर करना और उस पोल का हाइट दे रखा है 4 मीटर। तो सबसे पहले यहाँ पे एक पोल ड्रा करिए, मान लीजिए ए बी एक पोल है और इसका हाइट दे रखा है 4 मीटर। इसके बाद देखिए करा he needs to reach a point 1.3 metre below the top of the pole to undertake the repair work. करा कि वो पोल के टॉप से 1.3 मीटर नीचे तक पहुंचना चाहता है वो रिपेयर वर्क को करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए ये पोल का टॉप है ये वाला ए पॉइंट, और यहाँ से 1.3 मीटर नीचे, तो मान लीजिए 1.3 मीटर नीचे ये पॉइंट है, ये 1.3 मीटर है, यहाँ पे मान लीजिए ये पॉइंट है डी, ठीक है, और ये डी पॉइंट का जो लेंथ है वो पोल के टॉप से 1.3 मीटर नीचे है, और यहीं पे ये इलेक्ट्रीशियन पहुंचना चाहता है इस पॉइंट पे। तो यहाँ पे देखिए इसके बाद बोल रहा है what should be the length of the ladder that he should use which when inclined at angle of 60 degree to the horizontal would enable him to reach the required position. तो कह रहा उसके लैडर का लेंथ कितना होना चाहिए, जो उसके लैडर का लेंथ कितना होना चाहिए जो कि हॉरिजॉन्टल के साथ 60 डिग्री के एंगल पे इंक्लाइंड है और वो उसको रिक्वायर्ड पोजीशन पे पहुंचने में मदद करे। तो देखिए यहाँ पे जैसे ये इलेक्ट्रीशियन है तो ये नीचे ग्राउंड हो जाएगा इस तरीके से और ये इस पे लैडर लगाएगा। तो बोला कि इस लैडर का लेंथ कितना होना चाहिए जो कि इसके रिक्वायर्ड पोजीशन पे ये लैडर इसको पहुंचा दे, मतलब डी पॉइंट पे, और ये लैडर है जो हॉरिजॉन्टल के साथ 60 डिग्री पे इंक्लाइंड है। तो यहाँ पे देखिए हॉरिजॉन्टल ग्राउंड को ही बोलते हैं ना, तो ये लैडर हो गया, ये ग्राउंड हो गया, तो ये 60 डिग्री पे इंक्लाइन है, ये वाला हो जाएगा 60 डिग्री, और ये पॉइंट मान लीजिए सी है। तो बोल रहा है कि उसके लैडर का लेंथ कितना होना चाहिए ताकि वो उसको रिक्वायर्ड पोजीशन पे पहुंचा दे, मतलब डी पॉइंट पे उसको पहुंचा दे। तो यहाँ पे मेरे रूप से हमसे पूछा सी डी का लेंथ। तो यहाँ पे मान लीजिए let A B is a pole whose height is 4 metre, A B एक पोल है और इसका हाइट 4 मीटर है, and a point D which is 1.3 metre below the top, और एक पॉइंट डी है जो टॉप से 1.3 मीटर नीचे है। C D is a ladder और सी डी इसका लैडर है। तो यहाँ सी डी का लेंथ निकालना है। यहाँ पे देखिए फिगर में पूरा है 4 और ऊपर है 1.3, तो ये कितना हो जाएगा, 4 में से 1.3 को माइनस करिए तो ये आ जाएगा 2.7 मीटर। तो यहाँ से आपको निकालना है सी डी, तो यहाँ से चलिए ट्रायंगल सी बी डी में, In triangle C B D, और यहाँ पे ये पोल है तो ये 90 डिग्री बनेगा। तो यहाँ पे देखिए थीटा के सामने वाला ये साइड दे रखा है और ये साइड आपको निकालना है, तो ये तो एच हो जाएगा और थीटा के सामने ये पी हो जाएगा। तो पी और एच का रिलेशन किसमें होगा, साइन में होगा। तो यहाँ से लगाइए साइन थीटा, तो साइन थीटा इक्वल टू होता है पी बाई एच, और पी है यहाँ पे देखिए पी कौन है, बी डी है, तो पी के जगह पुट हो जाएगा बी डी, और एच कौन है, सी डी, तो एच की जगह पुट होगा सी डी। यहाँ पे पुट करिए तो साइन थीटा की जगह सिक्सटी डिग्री इक्वल टू, यहाँ से देखिए बी डी है टू पॉइंट सेवन, तो यहाँ पे आ जाएगा टू पॉइंट सेवन और सी डी तो आपको निकालना ही है। साइन सिक्सटी का वैल्यू पुट करिए तो ये हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, और टू पॉइंट सेवन को आप नाइन के टर्म में कैसे लिखिएगा, इसको आप लिख सकते हैं जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसको ऐसे कर लीजिए, पहले डेसिमल हटाइएगा तो नीचे टेन आ जाएगा, जैसे टू पॉइंट सेवन था ना, डेसिमल हटाइएगा तो नीचे टेन आएगा, तो यहाँ पे ये हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, और इसको आप लिख सकते हैं नाइन इंटू थ्री, थ्री के टर्म में, और यहाँ पे सी डी इंटू टेन। यहाँ काटिए रूट थ्री से थ्री को रूट थ्री बार में, और ये दो से कटेगा टेन फाइव बार में। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेगा तो ये हो जाएगा फाइव सी डी, और इस तरफ हो जाएगा नाइन अंडर रूट थ्री। तो यहाँ से सी डी का वैल्यू निकाल लीजिए, तो ये हो जाएगा nine under root three upon five, यही हो जाएगा लैडर का length. Example ten, from a point on a ground forty metre away from the foot of a tower. देखिए करा एक पॉइंट जमीन से जो कि टावर के फुट से फोर्टी मीटर दूर है, तो यहाँ पे पहले एक टावर बना लीजिए, ये मान लेते हैं ए बी एक टावर है और ज़मीन ये हो जाएगा ज़मीन, और बोला कि ज़मीन पे एक पॉइंट है जो टावर के फुट से फोर्टी मीटर अवे है। यहाँ पे देखिए साफ साफ बोला है, तो मान लीजिए यहाँ पे ज़मीन पे कोई पॉइंट सी है जो टावर के फुट बी से फोर्टी मीटर दूर है, तो ये वाला डिस्टेंस हो जाएगा फोर्टी मीटर। इसके बाद पढ़िए एक बार फिर से पढ़िए, करा from a point on the ground forty metre away from the foot of the tower. करा जमीन पे एक पॉइंट है जो कि टावर के फुट से फोर्टी मीटर दूर है, और वो उस पॉइंट से, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, उस पॉइंट से the angle of elevation of the top of a tower is thirty degree. उस पॉइंट से टावर के टॉप का जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो है थर्टी डिग्री। तो ये देखिए वो पॉइंट यही था ना सी, इस पॉइंट से टावर के टॉप का, तो टावर का टॉप ए है, तो इस पॉइंट से टावर के टॉप का जो एंगल ऑफ एलिवेशन है ये है थर्टी डिग्री, तो ये हो गया थर्टी डिग्री। इसके बाद पढ़िए, the angle of elevation of the top of a water tank on the top of a tower is forty five degree. देखिए टावर के ऊपर एक वाटर टैंक रखा हुआ है और उस वाटर टैंक के टॉप का जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो है फोर्टी फाइव डिग्री। तो ये ए बी टावर था और इसके ऊपर मान लीजिए ये एक वाटर टैंक है ए डी, ए डी एक वाटर टैंक है, और ये बोला कि उसी पॉइंट से वाटर टैंक के टॉप का, तो वाटर टैंक का टॉप कौन है, ये डी है। तो यहाँ से इसी पॉइंट से इस वाटर टैंक के टॉप का जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो है 45 डिग्री, तो ये पूरा हो जाएगा 45 डिग्री। तो यहाँ पे बोला find the height of the tower, इस टावर का हाइट बताइए, दैट मीन्स ए बी का वैल्यू पूछा है। और सेकंड में पूछा है the depth of the tank, tank का डेप्थ क्या होगा, मतलब इसका गहराई। तो टैंक का गहराई बोले या फिर टैंक का हाइट बोले, दोनों तो सेम चीज़ है, मतलब इसका भी हाइट ही पूछा है ए डी। तो यहाँ पे लेट कर लीजिए, let A B is a tower and A D is a water tank. यहाँ पे देखिए ए बी टावर है और ए डी वाटर टैंक है। A point C which is 40 metre away from the foot of the tower, एक पॉइंट सी है जो टावर के फुट से 40 मीटर दूर है। तो यहाँ पे चलिए सबसे पहले चलिए ये छोटा वाला ट्रायंगल ए बी सी में, इन ट्रायंगल ए बी सी ये टावर है तो ये 90 डिग्री पे खड़ा रहेगा। तो यहाँ पे आपको ए बी निकालना है और बी सी का वैल्यू दे रखा है, तो थीटा के सामने ये पी आपको निकालना है और ये बी हो जाएगा। तो पी और बी का रिलेशन किसमें होता है, टेन में होता है। तो यहाँ पे आपको लगाना होगा tan theta equal to P by B, और पी देखिए पी यहाँ पे है ए बी और बी है बी सी। तो यहाँ से पुट करिए वैल्यू, तो इसमें ट्रायंगल ए बी सी में थीटा कितना है, ये 30 डिग्री है, यही है ना छोटे वाले ट्रायंगल का थीटा। तो यहाँ पे पुट करिए, ये हो जाएगा tan thirty degree equal to A B तो आपको निकालना ही है और बी सी का वैल्यू दे रखा है 40। यहाँ पे वैल्यू पुट करिए तो ये आ जाएगा one upon under root three equal to A B upon forty. यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, तो यहाँ पे आप क्या करिए कि थोड़ा सा दिमाग लगाइए, ए बी को यहीं पर रहने दीजिए और 40 को सिर्फ इधर ले आइए। तो इसको आप लिख सकते हैं A B equal to forty upon under root three. और आपको समझ में यहाँ पे ए बी को हम यहाँ पे रहने दिए हैं और 40 को सिर्फ इधर लेके चलाए हैं, तो वन इंटू फोर्टी फोर्टी हो जाएगा, that means forty upon root three हो जाएगा। फिर इसको उलट के लिख दिए हैं तो ये हो गया A B equal to forty upon root three. यहाँ पे इसको रेशनलाइज करिए तो रूट थ्री से ऊपर मल्टीप्लाई और रूट थ्री से नीचे मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा A B equal to forty into और रूट थ्री का value one point seven three two और नीचे root three into root three three हो जाएगा। तो ये हो जाएगा ए बी इक्वल टू ऊपर में मल्टीप्लाई करिए दोनों को तो sixty nine point two eight और नीचे में थ्री। अब यहाँ पे डिवाइड करिए तो ये हो जाएगा A B equal to twenty three point zero nine. ऐसी को राउंड अप में लीजिएगा तो ये हो जाएगा A B equal to twenty three point one. जैसे यहाँ पे पता है ना कि फाइव या फाइव से अधिक रहे तो इसके ठीक पहले वाला जो डिजिट होता है वो एक बढ़ जाता है, तो ये जीरो था तो ये हो गया वन, तो twenty three point one metre. यानी टावर का जो हाइट ए बी है ये आ जाएगा twenty three point one metre. यहाँ पे देखिए ए बी का जो हाइट है ये आ जाएगा 23.1।
इसके बाद देखिए हमको एक निकालना था ए डी, तो अब आप चलिए पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल में, तो यहाँ से चलिए इन ट्रायंगल सी बी डी में, ठीक है। तो सी बी डी में यहाँ पे 45 डिग्री है, तो यहाँ पे आपको लगाना होगा tan 45 equal to P by B, तो यहाँ पे पी हो जाएगा ये पूरा बी डी और बी हो जाएगा ये वाला बी सी। यहाँ से पुट करिए वैल्यू, तो टेन फोर्टी फाइव वन हो जाएगा और बी डी के जगह बी डी और बी सी के जगह 40, तो यहाँ से क्रॉस करिए तो बी डी का वैल्यू आ जाएगा 40। और आपको निकालना क्या था, निकालना था आपको ए डी, ये पूरा आ गया है 40। अब खुद सोचिए ए डी कैसे निकलेगा, पूरा में से इसको घटा लीजिए तो ए डी का वैल्यू निकल जाएगा। तो यहाँ पे ए डी इक्वल टू हो जाएगा 40 माइनस ट्वेंटी थ्री पॉइंट वन, तो यहाँ से इसको माइनस करिए तो ये आ जाएगा 16.9, यही हो जाएगा ए डी का length. Example 11, a tree is broken by the wind, एक ट्री है जो विंड से टूट गया। The top struck the ground at an angle of 30 degree and at a distance of 30 metre from the root. कह रहा उसका टॉप है जो जमीन के साथ 30 डिग्री के एंगल पे झुक जाता है और वो जो टॉप जो झुका है वो उसके जड़ से 30 मीटर दूर है। जैसा देखिए मान लेते हैं ये एक पेड़ है, ये हो गया ए और ये हो गया सी। मान लेते हैं ए सी एक पेड़ है और ये नीचे हो जाएगा ग्राउंड। अब देखिए मान लेते हैं कि ये पेड़ है जो यहाँ से टूट जाता है, ये पॉइंट मान लीजिए बी है, ठीक है, ये पेड़ बी पॉइंट से टूट गया, तो ये जो टूट गया तो ये जो ऊपर वाला पोर्शन ए बी है ये नीचे की ओर आके झुकेगा, तो ये कुछ इस तरीके से आके झुक गया और ये झुका था ज़मीन के साथ 30 डिग्री के एंगल पे, और बोला था कि ये जो पॉइंट है वो ज़मीन के साथ जहाँ से ये टच कर रहा है ये पॉइंट पेड़ के जड़ से 30 मीटर दूर है। ये मान लीजिए ये डी पॉइंट है और ये जड़ सी होगा पेड़ का, यही होगा ना जड़, ये जड़ से ये पॉइंट है जो 30 मीटर दूर है, तो ये डिस्टेंस दे रखा है 30 मीटर का। तो यहाँ पे बोला find the whole height of the tree, तो ट्री, ट्री का पूरा हाइट क्या होगा, डेट मीन्स ए सी हमसे पूछा है। अब यहाँ पे एक चीज़ बताइए, जैसे ए बी जो पोर्शन था ये टूट कर नीचे झुक गया, तो ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन दोनों आपस में इक्वल होगा, क्योंकि ए बी ही पोर्शन इधर आके झुका है ना, तो ये दोनों पोर्शन आपस में क्या होगा, इक्वल होगा। इतना तो आ रहा है आपको समझ में। और यहाँ पे हमसे पूछा ए सी का लेंथ, तो यहाँ पे लेट कर लीजिए, let A C is a tree, यहाँ पे ए सी एक ट्री है, and it's and it is broken from the point B, और ये बी पॉइंट से टूट जाता है, and its top A touch the ground at D, इसका जो टॉप ए है वो जमीन को डी पॉइंट पे टच करता है। तो यहाँ आपको पूरा ट्री का लेंथ पूछा है ए सी का, तो आप यहाँ पे देखिए ए सी में कौन कौन आ रहा है, एक ए बी आ रहा है और एक बी सी आ रहा है। तो यहाँ पे क्या करना होगा कि दोनों का लेंथ निकालना होगा, फिर दोनों को ऐड कर देना होगा, तो पूरा का लेंथ निकल जाएगा। तो यहाँ से देखिए बारी बारी से चलिए, सबसे पहले चलिए ट्रायंगल डी सी बी में, इस ट्रायंगल में In triangle D C B. तो ये पेड़ सीधा खड़ा होता है 90 डिग्री पे, तो यहाँ तो 90 बन जाएगा, तो ये हो जाएगा एच और थीटा के सामने ये हो जाएगा पी और ये हो जाएगा बी। तो यहाँ से पहले आप बी सी का लेंथ निकाल लीजिए, तो बी सी का लेंथ निकालना है आपको और ये नीचे वाला दे रखा है, डेट मीन्स पी निकालना है और बी दे रखा है, तो पी और बी का रिलेशन किसमें आता है, टेन में आएगा। तो यहाँ से लगाइए tan theta equal to P by B और पी हो जाएगा बी सी और बी हो जाएगा डी सी। तो यहाँ से पुट करिए, थीटा हो जाएगा थर्टी डिग्री, तो टेन थर्टी इक्वल टू हो जाएगा बी सी आपको निकालना है और डी सी दे रखा है थर्टी और टेन थर्टी का value one upon root three और यहाँ पे हो जाएगा बी सी अपॉन थर्टी को आप लिख सकते हैं टेन इंटू थ्री। यहाँ से देखिए रूट थ्री से थ्री कटेगा रूट थ्री बार में, यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो यहाँ से हो जाएगा B C equal to ten under root three. तो ये बी सी का लेंथ आ गया टेन अंडर रूट थ्री, यहाँ पे इसको पुट करिए, बी सी का लेंथ आ गया टेन अंडर रूट थ्री। इसके बाद आपको चाहिए ए बी का लेंथ, और ए बी और बी डी ये दोनों आपस में इक्वल है, तो आप बी डी का लेंथ निकालिए, जो बी डी का आएगा वही ए बी का आएगा। तो यहाँ पे चलिए फिर से इसी ट्रायंगल में चलिए, इन ट्रायंगल डी सी बी। तो अब के बाद आपको बी डी निकालना है और ये वाला भी दे रखा और ये वाला भी दे रखा, मतलब पी भी दे रखा और बी भी दे रखा। तो पी और एच का रिलेशन किस में होता है, साइन में, और बी और एच का रिलेशन किस में होता है, कॉस में। तो या तो आप साइन थर्टी लगाइए या कॉस थर्टी लगाइए, कोई भी लगाइए, डी बी का वैल्यू सेम आएगा। हम साइन थर्टी ही लगाते हैं, तो यहाँ से हो जाएगा sine thirty equal to P upon H, और यहाँ पे देखिए पी का वैल्यू कौन है, बी सी है, और एच का वैल्यू बी डी है। यहाँ पे वैल्यू पुट करिए, साइन थर्टी का value one by two B C, यहाँ पे देखिए बी सी का वैल्यू है टेन अंडर रूट थ्री और बी डी तो आपको निकालना ही है। तो यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो यहाँ पे आ जाएगा B D equal to ten into two twenty root three. तो बी डी का वैल्यू आ गया ट्वेंटी अंडर रूट थ्री, ये वाला आ गया ट्वेंटी अंडर रूट थ्री। तो जब ये आ गया ट्वेंटी अंडर रूट थ्री है, ये दोनों तो आपस में इक्वल है, तो ये भी आ जाएगा ट्वेंटी अंडर रूट थ्री। अब आपको बोला था ए सी का लेंथ बताने, तो ए सी का लेंथ कब निकलेगा, जब दोनों का आप ऐड करिएगा। तो यहाँ से निकाल लीजिए, ए सी इक्वल टू हो जाएगा A B plus B C, ठीक है। ए सी इक्वल टू हो जाएगा A B plus B C, और ए बी है ट्वेंटी रूट थ्री और बी सी है टेन रूट थ्री। तो यहाँ पे पुट करिए twenty root three plus ten root three, तो यहाँ से ए सी का लेंथ आ जाएगा thirty under root three metre. इसके बाद यहाँ पे चाहिए तो आप रूट थ्री का वैल्यू भी पुट कर सकते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा thirty into one point seven three two, यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करिए तो ये आ जाएगा fifty one point nine six metre.
Example 12, the shadow of a vertical tower on a on a level ground increases by 10 meter when the altitude of the sun changes from an angle of elevation 45 degree to 30 degree. करा जब सन के अल्टीट्यूड का जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो 45 से 30 डिग्री होता है, मतलब चेंज होता है, तो सन के ये जो वर्टिकल टावर के जो शैडो है उसका लेंथ, ये शैडो का जो लेंथ है वो 10 मीटर से बढ़ जाता है। यहाँ पे पहले आप एक बात समझ लीजिए, जैसे मान लीजिए ये एक वर्टिकल टावर है, ठीक है, और इसका शैडो बना इस तरीके से, और यहाँ पे मान लीजिए ये वर्टिकल टावर है तो ये तो 90 डिग्री पे खड़ा रहेगा। अब यहाँ पे बताइए इस एंगल का वैल्यू, इस एंगल का वैल्यू और इस एंगल का वैल्यू, कौन सा एंगल का वैल्यू सबसे बड़ा होगा? तो जो 90 डिग्री के नज़दीक है, जैसे जैसे आप 90 के नज़दीक बढ़िएगा तो इसका एंगल का वैल्यू बढ़ते चला जाएगा। मान लीजिए ये है 60 डिग्री, ये है 50 डिग्री और ये है 30 डिग्री, इस तरीके से। मतलब यहाँ पे आप याद रखिएगा कि जैसे जैसे आप 90 के नज़दीक जाइएगा तो एंगल का वैल्यू बढ़ते चला जाएगा, और जैसे जैसे आप 90 से दूर जाइएगा, मतलब टावर से दूर जाइएगा, तो एंगल का वैल्यू घटते चला जाएगा। अगर आप इधर एक कोई एंगल ड्रा करेगा तो यहाँ पे इस एंगल का वैल्यू और छोटा हो जाएगा, ठीक है, जो भी रहे इससे मतलब नहीं, लेकिन और छोटा हो जाएगा। तो जैसे जैसे आप टावर से दूर जाइएगा तो एंगल घटते चला जाएगा, और जैसे जैसे टावर के नज़दीक जाइएगा तो एंगल बढ़ते चला जाएगा। क्योंकि यहाँ पे देखिए 90 है, जैसे जैसे इधर बढ़ेगा तो घटेगा और इधर बढ़ेगा तो बढ़ेगा, तो ये आपको हमेशा ध्यान रखना है। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा था, जैसे मान लीजिए ये ग्राउंड है और इस पर एक वर्टिकल टावर है, मान लेते हैं ए भी एक वर्टिकल टावर है। अब बोला कि इसका जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो 45 डिग्री से 30 डिग्री हो गया। तो यहाँ से आपको ये समझ में आ रहा है कि दो एंगल बढ़ रहा है, एक 45 डिग्री और एक 30 डिग्री। तो सबसे पहले आप दो एंगल बना लीजिए इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे मान लेते हैं सी है और यहाँ पे मान लीजिए डी है, तो यहाँ पे दो एंगल बढ़ रहा है और एक है 45 और एक है 30। तो अब बताइए 45 कौन होगा, 30 कौन होगा? तो जो टावर के नज़दीक रहेगा वो बड़ा होगा, तो यही ना टावर के नज़दीक है, तो ये हो जाएगा 45 डिग्री, और जो टावर से दूर है वो छोटा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 30 डिग्री। तो बोला कि जब सन का जो एंगल ऑफ एलिवेशन 45 डिग्री से 30 डिग्री हो जाता है, मतलब पहले 45 डिग्री बढ़ा था लेकिन अब हो गया 30 डिग्री, तो जैसे ही 45 से 30 डिग्री हो गया तो इसके साइडों का लेंथ 10 मीटर बढ़ जाता है। तो देखिए जब 45 डिग्री का एंगल बढ़ा था तो इस टावर का जो साइडों का लेंथ था वो क्या था, यही वाला था ना, बीसी था। 45 डिग्री पे ये टावर के साइडों का लेंथ कौन होगा, यही बीसी होगा। लेकिन जब ये एंगल चेंज हो गया 45 से 30 डिग्री हो गया, तो जब 45 से 30 डिग्री हो गया तो ये साइडों का लेंथ इतना बढ़ गया ना, ये जो सीडी आपको दिख रहा है ये बढ़ेगा साइडों का लेंथ, क्योंकि टावर तो यहीं के यहीं रहेगा। अब पहले साइडों बढ़ा था बीसी, और जब 30 डिग्री का एंगल बना तो ये साइडो इतना और बढ़ गया। तो यही बोला था कि ये जो साइडों का लेंथ है वो 10 मीटर से बढ़ जाता है, तो यही बोला जो लेंथ वो बढ़ा है ये दे रखा है 10 मीटर। तो बोला है कि find the height of the tower correct to one place of decimal. तो करा के टावर का हाइट बताइए डेसिमल के वन पैलेस तक। तो यहाँ पे क्वेश्चन आपको आ गया होगा समझ में।
तो यहाँ पे मान लीजिए let A B is a tower and B C and B D are its shadow. देखिए ए बी टावर है और इसका शैडो एक बी सी है और एक बी डी है, यही दो शैडो है, एक बी सी और एक बी डी। इसके बाद देखिए यहाँ पे मान लेते हैं B C equal to X, ये वाला लेंथ मान लीजिए एक्स मीटर है, let B C equal to X metre. तो यहाँ पे देखिए आपको दो ट्रायंगल दिखेगा, एक ट्रायंगल दिखेगा ए बी सी जिसमें 45 डिग्री भरा और एक ट्रायंगल दिखेगा ए बी डी जिसमें 30 डिग्री भरा। तो आप देख रहे हैं कि दोनों ट्रायंगल में ए बी आ रहा है, इस 45 डिग्री वाला में भी ए बी आ रहा है और इस 30 डिग्री वाला में भी ए बी आ रहा है। तो आप क्या करिए कि बारी बारी से दोनों ट्रायंगल में चलिए और दोनों से ए बी का वैल्यू निकाल लीजिए। तो पहले चलिए ट्रायंगल ए बी सी में, ये छोटा वाला में, इन ट्रायंगल ए बी सी, तो यहाँ से टेन फोर्टी फाइव लगाइए क्योंकि आपको ए बी का वैल्यू निकालना है और बी सी दे रखा है। तो यहाँ से लगाइए टेन फोर्टी फाइव, तो tan forty five P by B, तो यहाँ पे हो जाएगा A B upon B C. ये सब तो अब आपको आता होगा समझ में। तो यहाँ से पुट करिए वैल्यू, टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू वन हो जाएगा, ए बी की जगह ए बी और बी सी का वैल्यू एक्स, तो यहाँ से हो जाएगा A B equal to X. इसको मान लेते हैं इक्वेशन वन। अब पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल में चलिए, in triangle A B D, यहाँ टेन थर्टी लगाइए तो टेन थर्टी इक्वल टू हो जाएगा पी बाई बी, तो ए बी अपॉन ये पूरा हो जाएगा बी डी। इसमें बड़ा वाला ट्रायंगल में चलेगा तो ये हो जाएगा पी और बी कौन होगा, ये पूरा हो जाएगा ना बी डी, तो ये हो गया बी। यहाँ पे वैल्यू पुट करिए तो one upon under root three, A B की जगह ए बी और बी डी का वैल्यू देखिए क्या हो जाएगा, बी डी का वैल्यू ये है टेन और ये है एक्स, तो पूरा ऐड करिए दोनों को तो ये आ जाएगा टेन प्लस एक्स। अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ए बी को यहीं पर आने दीजिए और टेन प्लस एक्स को यहाँ पे ले आइए, तो one into ten plus x, ten plus x ही होगा, तो यहाँ पे हो जाएगा A B equal to ten plus x upon under root three. इसको मान लेते हैं इक्वेशन टू। ये चीज़ आपको आ रहा है समझ में, जैसे यहाँ पे क्रॉस करेगा तो ए बी को यहीं पर आने दिए हैं और टेन प्लस एक्स को सिर्फ वन से मल्टीप्लाई किए हैं, तो ये हो जाएगा ten plus x upon root three. तो यही तो यहाँ पे लिखे हैं। अब देखिए इक्वेशन वन और टू में दोनों का एल एच एस इक्वल है तो आर एच एस भी आपस में इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे चलिए फ्रॉम वन एंड टू, तो यहाँ पे दोनों का आर एच एस इक्वल करिए तो ये हो जाएगा x equal to ten plus x upon under root three. यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा under root three x equal to ten plus x. X को इधर लाके माइनस करिए तो ये हो जाएगा under root three x minus x equal to ten. X common ले लीजिए तो ये हो जाएगा under root three minus one equal to ten. तो यहाँ से एक्स इक्वल टू हो जाएगा ten upon under root three minus one. अब यहाँ पे रेशनलाइज करिए तो रेशनलाइज करिए डिनोमिनेटर का, तो ये साइन चेंज होगा, root three plus one upon root three plus one से मल्टीप्लाई होगा। तो यहाँ पे देखिए ऊपर में मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा ten into root three plus one, और नीचे में देखिए A minus B A plus B, तो A square minus B square, तो यहाँ पे हो जाएगा रूट थ्री का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर।
तो ऊपर में हो जाएगा, यहाँ पे देखिए ten under root three plus one और नीचे में रूट थ्री का स्क्वायर थ्री और वन का स्क्वायर वन, तो थ्री माइनस वन ये आ जाएगा टू, और यहाँ टू से काटिए टेन को फाइव बार में, तो यहाँ पे आ जाएगा five into under root three plus one. आप चाहिए तो इतना भी छोड़ सकते हैं या फिर आगे रूट थ्री का वैल्यू भी पुट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा फाइव इंटू रूट थ्री का वैल्यू पुट करिए one point seven three plus one, तो ये हो जाएगा five into one point seven three plus one, तो ये हो जाएगा टू पॉइंट सेवन थ्री। अब दोनों को मल्टीप्लाई करिए तो ये आ जाएगा six one three point six five metre. तो एक्स का वैल्यू आ गया थर्टीन पॉइंट सिक्स फाइव। अब यहाँ पे देखिए हमसे पूछा था टावर का हाइट क्या होगा, और यहाँ पे देखिए टावर का हाइट एक्स का वैल्यू इक्वेशन वन में पुट कर दीजिए। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि ए बी इक्वल टू क्या था, एक्स था, और एक्स का वैल्यू आया थर्टीन पॉइंट सिक्स फाइव, तो यही हो जाएगा टावर का height. Example thirteen, from the top of a hill the angle of depression of the two consecutive kilometre stone due east are found to be thirty degree and forty five degree. देखिए यहाँ पे करा from the top of a hill, तो हिल के टॉप से, तो सबसे पहले एक हिल बनाइए, ये मान लीजिए ये एक हिल है ए बी, और हिल का टॉप है पॉइंट ए, और नीचे ग्राउंड हो जाएगा इस तरीके से। बोला कि from the top of the hill, hill के टॉप से the angle of depression of a two consecutive kilometre stone due east are found to be thirty degree and forty five degree. करा हिल के टॉप से दो कॉन्सिक्यूटिव किलोमीटर स्टोन है हिल के ईस्ट में, तो आप या तो ईस्ट को इधर मान लीजिए या ईस्ट को इधर मान लीजिए, आपका मर्जी, जिधर मानना है उधर मान लीजिए। मान लीजिए हिल के इधर ईस्ट है और यहाँ पे दो कॉन्सिक्यूटिव किलोमीटर स्टोन है, तो यहाँ पे ये देखिए दो कॉन्सिक्यूटिव किलोमीटर स्टोन, एक मान लीजिए सी है और एक डी है, और इस कॉन्सिक्यूटिव किलोमीटर स्टोन का जो एंगल ऑफ डिप्रेशन दे रखा वो दे रखा है थर्टी डिग्री और फोर्टी फाइव डिग्री। इसका मतलब हुआ कि यहाँ पे कोई व्यक्ति खड़ा होगा और ये स्टोन को देख रहा होगा तभी ना एंगल ऑफ डिप्रेशन बनेगा। एंगल ऑफ डिप्रेशन हमेशा ऊपर में ही बनेगा। तो यहाँ से देखिए जैसे कोई व्यक्ति यहाँ पे खड़ा होगा, ये स्टोन को देख रहा है, तो ये जब हॉरिजॉन्टली देखेगा तो इस तरीके से एक लाइन बनेगा। जैसे यहाँ से कोई व्यक्ति सामने देखेगा इस तरफ, तो यहाँ पे इस तरीके का हॉरिजॉन्टल लाइन बनेगा ना, और जब यहाँ पे स्टोन को देखेगा तो ये, ये बन जाएगा लाइन ऑफ साइट, और इस स्टोन को देखेगा तो एक ये वाला बन जाएगा लाइन ऑफ साइट। और यहाँ पे एंगल दे रखा था थर्टी और फोर्टी फाइव, तो देखिए ये वाला हॉरिजॉन्टल लाइन और ये लाइन ऑफ साइट, इसके बीच जो एंगल बनता है इसी को ना बोलते हैं एंगल ऑफ डिप्रेशन। तो ये है छोटा वाला, तो छोटा वाला हो जाएगा थर्टी डिग्री, और ये है बड़ा वाला, तो ये हो जाएगा फोर्टी फाइव डिग्री। इतना तो आ रहा है आपको समझ में। तो बोला कि find the height of the hill, तो हिल का हाइट क्या होगा, डेट मीन्स ए भी हमसे पूछा है।
और यहाँ पे आप ध्यान दीजिए फिगर में, जब ये है 30 डिग्री तो अल्टरनेट से ये भी हो जाएगा 30 डिग्री, क्योंकि आपको बताए थे ये हॉरिजॉन्टल लाइन दोनों आपस में क्या होगा, पैरेलल होगा, तो ये ट्रांसवर्सल का काम करेगा, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में इक्वल हो जाएगा, तो ये भी हो जाएगा 30 डिग्री। इसके बाद ये वाला देखिए, ये पूरा बड़ा वाला यहाँ से लेके, ये आपको इसको सिर्फ ध्यान देना है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन और एक ये लाइन ऑफ साइट, कहाँ तक ये एंगल आ रहा है, तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन और लाइन ऑफ साइट ये वाला ना है, यहाँ तक आ रहा है, तो ये वाला एंगल वाई इक्वल होगा इसके, तो ये हो जाएगा 45 डिग्री। तो यहाँ पे लेट कर लीजिए, let A B is a hill, यहाँ पे देखिए ए बी एक हिल है, and C and D are two consecutive kilometre stones, और सी और डी है जो दो कॉन्सिक्यूटिव किलोमीटर स्टोन है। और यहाँ पे आपको एक बात याद रखना है कि दो कॉन्सिक्यूटिव किलोमीटर स्टोन या कुछ भी रहे दो कॉन्सिक्यूटिव किलोमीटर, तो यहाँ पे दोनों के बीच जो डिस्टेंस होगा वो 1 किलोमीटर होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको याद रखना है कि दो कॉन्सिक्यूटिव किलोमीटर स्टोन के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो 1 किलोमीटर होता है। जैसे अगर आप रोड पे जा रहे हैं और एक स्टोन यहाँ पे है, ठीक है, स्टोन लगा रहता है ना रोड पे, इसमें डिस्टेंस लिख रखेगा और आगे जो भी नियरेस्ट पैलेस रहेगा उसका नाम लिख रखा होता है। तो मान लीजिए एक स्टोन ये है और जब भी दो लगातार स्टोन रहेगा तो वो 1 किलोमीटर पे ही रहेगा, नहीं तो आप ये चीज़ नोटिस करिएगा, ठीक है। तो अगर दो लगातार किलोमीटर स्टोन है तो दोनों के बीच डिस्टेंस होगा वो 1 किलोमीटर होगा, तो इसी को बोला जाता है 2 कॉन्सिक्यूटिव किलोमीटर स्टोन। तो आपको हमेशा याद रखना है कि दो कॉन्सिक्यूटिव किलोमीटर के स्टोन के बीच का जो डिस्टेंस होगा वो 1 किलोमीटर का होगा। तो ये हो गया 1 किलोमीटर। तो यहाँ पे इसको नोट कर लीजिए, and C D equal to 1 kilometre. और यहाँ पे बी सी को मान लीजिए एक्स किलोमीटर ये है, तो यहाँ पे लेट कर लीजिए, let B C equal to X kilometre. अब देखिए आपको निकालना है ए बी, तो आप देख रहे हैं कि ए बी ये छोटा वाला ट्रायंगल में भी आ रहा है और ए बी ये पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल में भी आ रहा है। जैसे अभी आप पीछे वाला क्वेश्चन बताए थे, तो यहाँ से बारी बारी से दोनों ट्रायंगल में चलिए, एक बार ये छोटा वाला और एक बार ये पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल, और दोनों से ए बी का वैल्यू निकाल लीजिए। तो यहाँ पे सबसे पहले चलिए ये छोटे वाले triangle, in triangle A B C, ठीक है। तो यहाँ ये तो 90 डिग्री बनेगा, हिल सीधा खड़ा रहेगा तो ये 90 डिग्री। अब देखिए थीटा के सामने ये हो जाएगा पी और ये हो जाएगा बी, और आपको पी और बी के बीच ही तो रिलेशन चाहिए, तो टेन फोर्टी फाइव लगाइए, तो ये हो जाएगा tan forty five equal to P upon B, तो पी हो जाएगा ए बी और बी हो जाएगा बी सी। तो यहाँ पे आ जाएगा one equal to A B upon B C है एक्स, तो यहाँ से क्रॉस करिए तो ए बी इक्वल टू आ जाएगा एक्स। इसको मान लेते हैं इक्वेशन 1। अब ये पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल में चलिए, In triangle A B D. तो ए बी डी में चलेगा तो यहाँ पे टेन थर्टी आपको लगाना होगा, तो यहाँ पे लगाइए टेन थर्टी डिग्री। तो टेन थर्टी इक्वल टू क्या होता है, पी बाई बी। तो यहाँ पे पी हो जाएगा ए बी और यहाँ पे बी क्या होगा, तो ये जब थर्टी आप लगा रहे हैं तो ये पूरा ट्रायंगल ले रहे हैं ना ए बी डी को, तो यहाँ पे बी ये जो बेस होगा वो हो जाएगा बी डी, तो यहाँ पे बी डी आ जाएगा। यहाँ पे टेन थर्टी का वैल्यू पुट करिए तो ये आएगा one upon under root three, A B के जगह ए बी, और यहाँ पे देखिए बी डी का वैल्यू क्या होगा, ये है वन और ये है एक्स, तो दोनों को ऐड करिए तो ये आ जाएगा वन प्लस एक्स। अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो आप क्या करिए कि वन प्लस एक्स को वन से मल्टीप्लाई करिए तो यहाँ पे हो जाएगा A B equal to one plus x upon under root three. इसको मान लेते हैं इक्वेशन टू। यहाँ पे आपको आ रहा है समझ में, जैसे वन प्लस एक्स को वन से मल्टीप्लाई करेगा तो ये आ जाएगा one plus x upon root three और ए बी यहीं के यहीं रह गया। इसके बाद देखिए इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को दोनों का एल एच एस क्या इक्वल है तो आर एच एस भी इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे चलिए फ्रॉम वन एंड टू, तो यहाँ पे हो जाएगा x equal to one plus x upon under root three. यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा under root three x equal to one plus x. X को इधर लाइए तो ये हो जाएगा under root three x minus x equal to one. यहाँ पे एक्स को कॉमन ले लीजिए तो root three minus one equal to one, तो यहाँ पे हो जाएगा x equal to one upon under root three minus one. यहाँ पे अब रेशनलाइज करिए तो ये हो जाएगा under root root three plus one upon under root root three plus one, और यहाँ पे मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा ऊपर में तो हो जाएगा रूट थ्री प्लस वन और नीचे में देखिए a minus b a plus b तो a square minus b square, तो रूट थ्री का स्क्वायर थ्री और वन का स्क्वायर वन, तो थ्री माइनस वन आएगा, तो ये हो जाएगा एक्स इक्वल टू, और यहाँ पे रूट थ्री का वैल्यू पुट करिए तो ये आ जाएगा one point seven three plus one और नीचे में थ्री माइनस वन टू, तो यहाँ पे दोनों को ऐड करिए तो ये आ जाएगा two point seven three by two, और यहाँ पे जब इसको आप डिवाइड करिएगा तो ये आ जाएगा one point three six five, तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा one point three six five. और यहाँ पे देखिए आपसे पूछा था टावर का हाइट ए बी, और इक्वेशन वन में देखिए ए बी किसके इक्वल है, एक्स के इक्वल है, तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू इक्वेशन वन में पुट करिए। तो इक्वेशन वन था A B equal to x, तो यहाँ पे हो जाएगा ए बी इक्वल टू और एक्स का वैल्यू अभी आप निकाले थे one point three six five, तो यहाँ पे आ जाएगा one point three six five kilometre.